ये रेमडी आप सबके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। आपको इसमें दो चीज़ का काम है, एक तो चीनी का, दूसरी सूखी पत्ती का। बहुत ही अच्छी रेमडी ये बनकर रेडी होगी। आप भी यकीन नहीं करेंगे कि ऐसा भी हो सकता है। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहले रेमडी बनाने के लिए फ्रेंड आपको एक कटोरी लेनी होगी और
जितनी क्वांटिटी में आपको बता रही हूँ उतनी क्वांटिटी में आपको चीनी लेना मतलब चीनी लेना होगा। यहाँ आप वीडियो को ध्यान से देखिए, वरना क्वांटिटी आपका ज़्यादा या कम हो सकता है। तो क्वांटिटी आपको हिसाब से ही इसमें लेनी है।
चीनी फ्रेंड हम लोग के सेहत के लिए हानिकारक होता है, लेकिन जो मैं रेमडी आपको बताने जा रही हूँ वो बहुत ही अच्छी रेमडी है। वो आपके स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है, इसीलिए मैंने इसमें चीनी का यूज़ किया है। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको चीनी लेना है, उसके बाद में एक गिलास लेना है और उसमें इस तरह का पानी डाल देना है। देखिए फिर मैंने एक ही गिलास पानी लिया था और आप इसमें आपको डाल देना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको आपको गैस पर अच्छे से बॉईल करना है। बहुत मतलब बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, हल्का ही इसको आपको बॉईल कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड अब चलते हैं अपने गैस पर और इसको हम बॉईल करने के लिए रख दे रहे हैं। देखिए फ्रेंड इस तरह से आपको इसको बॉईल कर लेना है और जब इसमें हल्का हल्का सा इस तरह से डिम्पल उठने लगे तो ये समझिए कि ये बॉईल हो चुका है। आपको इसमें अभी कुछ भी नहीं डालना, ना ही आपको चीनी डालना और ना ही सूखी पत्ती डालना। आपको पहले इसको ऐसे ही खाली पानी बॉईल कर लेना है। उसके बाद में आपको गैस से इसको उतार कर रख देना है। उसके बाद में आपको एक तरह का पेन लेना है और इस पेन लेने के बाद में आपको उसको थोड़ा सा गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद में जो आपने चीनी ली थी उसको इस तरह से आपको उसमें डाल देना है। यही देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको डाल देना है और अपने गैस का फ्लेम बहुत हाई भी नहीं रखना है और बहुत स्लो भी नहीं रखना है। हल्के मीडियम पर इसको अच्छे से मतलब पका लेना है। बहुत ही हाई फ्लेम पर आपको इसको बिल्कुल भी नहीं पकाना है, हल्का स्लो ही फ्लेम पर आपको इसको पका लेना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको इसको पकाना। पकाते समय आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसको बिल्कुल भी आपको जलाना नहीं है, इसको मतलब हल्का ही आपको इसको बनाना है। जब इसका कलर चेंज होने लगे तब आपको इसमें एक चीज़ डालना है। क्या डालना है फ्रेंड, उससे पहले मेरी वीडियो आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि आप समझ नहीं पाएंगे कि मैंने इसमें क्या क्या डाला और कैसे डाला, इसीलिए वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और आप लोग कहाँ से देख रहे हैं, हमको किस गांव से देख रहे हैं, किस देश से देख रहे हैं, मतलब किस ज़िले से देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको टिप्स कैसी लगी और आपने इसको यूज़ किया या नहीं किया।
आप देख सकते हैं फ्रेंड कि ये अब हल्का हल्का सा पकना शुरू हो गया, मतलब जो चीनी है वो गलना शुरू हो गया है। ऐसे ही आपको हल्का हल्का सा इसको इस तरह से पकने लगे तो आप जो है अपने गैस का फ्लेम स्लो कर दीजिए, नहीं तो ये जल जाएगा। जलने में बिल्कुल भी ये अच्छा नहीं लगेगा, मतलब अच्छी सी रेमेडी बनकर रेडी नहीं होगी। उस समय आपको इस तरह से इसको मतलब चलाते रहना है, जो एकदम से दोनों अच्छे से मिल जाए और जो चीनी नहीं गली वो भी अच्छे से गल जाए। अब इस स्टेज पर आपको क्या करना है फ्रेंड, जो आपने पानी गर्मा के रखा था वही इसमें डाल देना। हाँ फ्रेंड, वही पानी आपको इसमें डाल देना है। देखिए फ्रेंड, इस तरह से पानी आपको उसमें यही पानी डाल देना है। अगर आप सोच रहे होंगे कि पहले गर्म करवाया फिर डाला, तो फ्रेंड अगर आप डायरेक्ट इसमें वैसे ठंडा पानी डाल देते तो क्या होता है कि जो चीनी होती है वो सिकुड़ जाती और वो बिल्कुल भी इस तरह से नहीं बनता। इसलिए मैंने पानी को गर्म किया, फिर इसके बाद में उसमें डाला। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको चार पांच लौंग ले लेनी है। लेने के बाद में इस तरह से आपको उसमें डाल देना है और उसको अच्छे से बॉईल होने देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको डालना है और उसको बॉईल ऐसे ही होने देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, इसमें चार पांच तुलसी की पत्ती ले लेना है और उसको इस तरह से तोड़कर आपको डाल देना है। बिल्कुल भी आप उसमें खड़ा पत्ती मत डालिएगा, इस तरह से तोड़ कर डालेंगे तो इसमें जितनी भी विटामिन होती है इस पानी में आकर अच्छे से घुल जाएगी। वरना अगर आप खड़ा खड़ा डालेंगे तो मतलब घुल तब भी जाएगी, लेकिन थोड़ा सा लेट लगेगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये अच्छे से इस तरह से आपको इसको चलाते हुए पका लेना है। ये अच्छे से मतलब मेरा मतलब यह है कि आपको इसको तुरंत नहीं उतारना, थोड़ी देर इसको पकाकर उसके बाद में ही आपको इसको उतारना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब यहाँ आपको एक कटोरी लेनी है। कटोरी लेने के बाद में
यहाँ अब आपको क्या करना है फ्रेंड, एक चम्मच आपको नींबू का रस लेना है। अगर आपके पास नींबू का रस हो तो वो यूज कीजिएगा, अगर आपके पास नींबू का रस ना हो तो जो नींबू नेचुरल आता है वो भी आप ले सकती हैं। यहाँ मैं एक डब्बा नींबू का रस बनाकर फ्रिज में रख देती हूँ, जब भी हमको यूज करना होता है तो हम उसको यूज कर लेते हैं। अगर आपके पास वैसा ना हो तो आप नेचुरल जो आता है वो भी आप इसमें ले सकती हैं। लेने के बाद में एक गिलास लेना है और उसमें इस तरह से नींबू का रस को हमको डाल देना। एक ही चम्मच लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना, वरना बहुत ज़्यादा ये खट्टा हो जाएगा। इसीलिए आपको एक, एक नींबू से इसका आधा हिस्सा ही लेना है, पूरा हिस्सा मत लीजिएगा वरना ये खट्टा हो जाएगा। उसके बाद में जो आपने ये रेमेडी बनाकर रेडी की है उसको इस तरह से इसमें छान लेना। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको छान लेना। अब जितनी भी इसमें विटामिन होती है उस पानी में अच्छे से मिल जाएगी। और फिर इस तरह से दबा कर इसके जितने भी रस होते हैं आपको निकाल लेना है। और अब इसको हम यूज कैसे करेंगे और किस लिए करेंगे मैं आपको बताने वाली। बहुत ही अच्छी रेमेडी है और इसके फ़ायदे भी बहुत ही अच्छे हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड, अगर आपके घर में बच्चे हैं या उनसे थोड़े और जो
बड़े होते हैं उनके लिए आपको क्या करना होगा, मतलब इसको कैसे देना होगा। अगर उनके बहुत ज़्यादा कफ जमी है या बहुत ज़्यादा जुकाम जो हो जाता है, सीने पे कफ जम जाता है बच्चों को, वो नहीं निकल पाते हैं, तो जो छोटे बच्चे होते हैं उनको आपको एक चम्मच देना है और जो थोड़ा उनसे बड़े होते हैं उनको दो चम्मच देना है। इससे उनकी जितनी भी कफ होती हैं वो गल जाती हैं और गलने के साथ निकल जाती हैं। बहुत ही जल्दी फ़ायदा करने वाला ये रेमेडी है और आप इसको बिल्कुल भी नहीं डरिएगा, क्योंकि जो भी मैंने इसमें सामान डाला है सभी नेचुरल सामान डाला है जो घर पर हमको ईजिली मिल सकता है, कोई भी नुकसान करने वाला ये चीज़ इसमें नहीं पड़ा है। और मैंने इसको खुद सर्च किया है, उसके बाद में ही आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो बिल्कुल भी आप लोग इसको मत डरिएगा पिलाने से। तो फ्रेंड, अगर इस रेमेडी को कोई बड़ा लेना चाहता है तो वो पूरा ही इस रेमेडी को पी सकता है। इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, अगर बच्चे को देना है तो आप एक एक चम्मच उसको दे सकते हैं। उनके जितने भी कप होते हैं निकल जाएंगे और।
आपका बच्चा या आप खुद भी इससे सही हो सकते हैं। बहुत ही अच्छी वीडियो है। वीडियो देखने के लिए आप लोग थैंक यू. वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।